जै श्री गणेश गडेश चतुर्थी का त्योहार आने ही वाला है और हम बना सकते हैं ऐसे शांदार मोदक बिना फ्राइ करें बहुत ही आसानी से बहुत कम समय में बहुत कम खर्चे से घर के सामानों से और इसको बनाएंगे कुछ इस तरीके से स्टफिंग वाले और यह दि देखिए इसके अंदर की फिलिंग देखिए कितनी शांदार है दमदानेदार कैसे बनते हैं इसे शांदार मोदक चली बनाते हैं यहां पर ले रहे हम यह ड्राइफ रूट का पाउडर तयार कर लिए हमने जिसमें नारियल जो किसा हुआ है उसकी क्वांटिटी थोड़ी ज्यादा है काजू बदाम मखाने जो भी आपके पास एवेलेबल हो आप उनको एक दरदरा सा पाउडर तयार कर लीजिए इससे बहुत शांदार वाले स्टफिंग तयार होगी जो मोदक के सुवात को बहुत अच्छा बढ़ा देगी और यह अंदर से एकदम भरे भरे रह यह है और अब है इसको इसके साथ में हम मिकसर ग्राइंडर में पीस लेंगे तो अंदर की जो स्टफिंग है एकदम सौफ्ट मुलायम बहुत शांदार स्वादिस्ट बनेगी और हमको इसमें शक्कर मिलाने की ज़रूत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी इसकी स्टफिंग म है ताकि एक अच्छी सी मिठास भी आजाए हमको शक्कर भी ना मिलाना पड़े यह हुई रेडी आप कडाही में लेते हैं दो चम्मस देशी घी देशी घी से इसका स्वाद बहुत बहतर आएगा घी के गर्म होते ही यहां पर हम ले रहे हैं बेसन यहां पर देढ़ कप बे लेकिन जैसे इसको पकाते रहेंगे लगातार मद्यमाच पर तो यह वापस से घी छोड़ना शुरू करेगा तो जैसे जैसे घी छोड़ना शुरू करेगा ता हम समत जाएंगे यहां पर कि हमारा बेसन अच्छी तरीके से पक चुका है यह देखिए कितना पतला होते जा र हो गया है मतलब हमारा बेसन इंदम तयार है इसको निकाल लेते हैं फिर से कड़ाही में लेते हैं एक कप दूद और उसी के साथ यह पौना कप शक्कर यह शक्कर अपने हिसाब से आप ज्यादा भी कर सकते हैं आपको ज्यादा मीठा चाहिए तो यहां पर वैसे इतना मीठ पाउडर और थोड़ा सा यहां पर पीला रंग आप चाहें तो पीले रंग के बिना भी बना सकते हैं कोई ज़रूरी नहीं लेकिन इसका कलर थोड़ा और बहतर हो जाएगा इसलिए हमने मिला दिया है यहां पर दूद यहां पर गाढ़ा होना शुरू हो चुका है लगभा इसका कुछ इतना गाढ़ा है हो चुका है यह देखिए उसे ठंडा होने के लिए लग देते हैं जब ठंडा हो जाएगा तो और यह सक्स हो जाएगा फिर बनाना इसे आसान हो जाएगा यहां पर मोदक का सांचा ले रहे हैं इसमें लगा रहे हैं हलक असर घही ब्रश इस तरह के घी लगा लेंगे तो आसानी से मोदक हमारे निकल जाएंगे और इसको कर देते हैं लॉक थोड़ी सी फिलिंग इसके अंदर भरेंगे इसको इस तरीके से भरके थोड़ी सी बीच में जगे बनाएंगे और जो हमारी यह स्टफिंग जो हमने तयार करे थी निया बुलका भरेगे हम तो यह बिखर जाएंगी हमारे मोदक हे अच्छ Mason number गा Constitution बना करें इस कजा हमारे मिष्रड को थोड़ी सी बीच में जगे बना लाकर आ basketball each other बहुत अच्छा स्वाद आएगा बच्चों को इतना पसंद आएगा तो आपके लिए एक बहुत शांदर अप्शन हो जाएगा चैटपट मिठाई बनाने के लिए यह देखिए फिर से भई नीचे से फिर से हम बरेंगे मिश्रण को और टाइट कर देंगे इसे टाइट करेंगे तभी यह बनेंगे और कुछ देर के लिए रख देंगे तो यह परफेक्ट बिलकुल कड़क हो जाएंगे खाने के लिए मतलब कड़क वैसे नहीं कातेंगे तो आसानी से खाने लाइक मूँ में घुल जाने वाले मोदक होंगे तयार और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फटा फट से चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को आल नोटिफिकेशन अलाव कर दीजे ताकि इस तरीकिक और भी धेर सारी रेसिपी साहब आसानी से देख सकें तो यह देखिए शांदार से मोदक हमारे हैं तयार